नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। soma classes में आप लोग का बहुत बहुत स्वागत है। वेल फ्रेंड्स, तो इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं जो सिक्सटी सेवन bpsc एग्जामिनेशन है। आप देख सकते हो एक के बाद एक कई बार ऑलरेडी पोस्टपोन्ड हो चुकी है और अब एक्सपेक्टेड कब रहेगा, क्या रीज़न है फॉर द डिले, तो इसी बात को हम इस वीडियो में विस्तार से देख लेते हैं। ओके दोस्तों, तो फ्रेंड्स बात करें कि करंट सिचुएशन bpsc एग्जामिनेशन का क्या है, क्या वो वजह रही है जिसकी वजह से एग्जामिनेशन में डिले हो रहा है। तो आप देखोगे फ्रेंड, अगर हम सिक्सटी फोर्थ bpsc की बात करें, सिक्सटी फिफ्थ की, सिक्सटी सिक्स्थ की या सिक्सटी थर्ड की भी अगर आप बात कर लो फ्रेंड, तो आप देखोगे लास्ट फोर टू फाइव ईयर से bpsc on regular interval exams conduct करा रही है। लगभग हर एक साल ही एग्ज़ाम हो रही है और देर सवेर इसके रिजल्ट भी आ रहे हैं। ठीक है फ्रेंड्स, इसका सबसे बड़ा वजह है कि वैकेंसी जब अच्छी रहती है, लगभग आप सिक्सटी फोर्थ में देखोगे फोर्टीन हंड्रेड प्लस वैकेंसीज थी, उसके बाद भी five hundred, six hundred, seven hundred और अभी भी देखोगे तो लगभग एट हंड्रेड के आसपास वैकेंसीज तो ऑलरेडी bpsc ने रिलीज कर रखा है। तो यही वह वजह है। और जो इसमें पोस्ट्स होते हैं bpsc जो कंडक्ट है उसमें नॉर्मली ग्रुप बी पोस्ट होते हैं और ग्रुप ए पोस्ट भी होते हैं, कई सारे अच्छे अच्छे पोस्ट हैं। तो इसकी वजह से लोगों का ज़्यादा से ज़्यादा रुझान bpsc की तरफ आ रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, तो this is the main reason for large number of vacancies. अभी आप देखोगे जो सिक्सटी सिक्स bpsc थे उसमें सिर्फ डेढ़ से दो लाख ही कैंडिडेट्स थे जिन्होंने फॉर्म फिलअप करा था, बट इसमें देखोगे तो छः लाख से ऊपर कैंडिडेट फॉर्म फिल कर रखे हैं। ओके, तो इस लिहाज से अगर हम देखें फ्रेंड्स, जो सिक्सटी सिक्स bpsc प्री हुई थी और इसमें तो काफ़ी ज़्यादा अंतर है जो कैंडिडेट्स हैं उसमें लगभग जो न्यूज़ निकल कर आ रही थी लगभग दो लाख ही कैंडिडेट थे सिक्सटी सिक्स bpsc में जिन्होंने इसके लिए फॉर्म अप्लाई किया था, जबकि इसके लिए छः लाख कैंडिडेट्स अप्लाई, छः लाख से ऊपर छः लाख बीस हज़ार के आसपास जो कैंडिडेट्स हैं उन्होंने अप्लाई करा है। इसके अलावा फ्रेंड आप देखो तो जो औरंगाबाद में इश्यूज़ हुए थे जिसकी वजह से दोबारा एग्ज़ाम कंडक्ट की गई थी, तो इससे ऑब्वियसली जो ट्रस्ट है एक कमीशन का वो तो हैम्पर होता ही है और कई बार काफ़ी तरह के आरोप भी लग जाते हैं। ठीक है, तो ये अच्छी नहीं है, बात नहीं है। तो इसी को लेके एग्ज़ाम्स को अभी पोस्टपोन किया जा रहा है। हाँ, इतनी बार जैसे ऑलरेडी देखोगे तो तीन बार, दो बार तो ऑफिशियली इसको पोस्टपोन कर दिया गया है। तो एक बड़ी संस्था, अब देखोगे यूपीएससी में इस तरह के कभी नहीं होते हैं कि एग्ज़ाम्स बार बार, अगर एक बार कोई ऐसे सिचुएशन आया तो एक बार मैक्सिमम वो पोस्टपोन करते हैं, बट इस तरह से करना हाँ ऑब्वियसली अच्छी बात नहीं है, बिकॉज जो कैंडिडेट्स हैं वो भी समय के हिसाब से अपनी तैयारी करते हैं, उनके और भी एग्ज़ाम शेड्यूल्ड हैं या फिर they are preparing for it. ठीक है, अपने पूरे दिलो जान से, अपनी पूरी मेहनत से इस एग्जामिनेशन की तैयारी करते हैं और जब एग्ज़ाम पोस्टपोन होता है तो obviously they feel very bad for this, right.
बात तो यही निकल कर सामने आ रही कि जो एग्जामिनेशन के प्रिपरेशंस होते हैं अलग अलग डिस्ट्रिक्ट्स में, तो डीएम्स वगैरह को जो इन्हें लेटर भेजते हैं bpsc आयोग की तरफ से, तो वो पूरी तरह से कंप्लीट नहीं हो पाई या फिर जो सीट्स हैं उसके हिसाब से वो एकोमोडेट भी नहीं कर पाए। आप देखोगे bpsc में क्या ट्रेंड है, एक डिस्ट्रिक्ट के कैंडिडेट्स को काफ़ी दूर देते हैं, शायद इसकी ज़रूरत नहीं है अगर नियर बाई उनका होम टाउन डिस्ट्रिक्ट भी पड़े, बट अगर उसकी कंट्रोलिंग अच्छी हो तो इन चीज़ों की ऑब्वियसली ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बट bpsc में तो यही ट्रेंड है, ठीक है फ्रेंड्स। तो इसी वजह से अभी एग्जामिनेशन और भी पोस्टपोन्ड हो गई है। इसके अलावा भी कई सारे रीजन्स हैं, आप देखोगे तो मार्च फेब में आपका बिहार बोर्ड का एग्जामिनेशन भी होती है। तो अब जो मैक्सिमम जो मोस्ट ऑफ द चांसेस बन रहे हैं वो ये है फ्रेंड कि ये एग्जामिनेशन मार्च के लास्ट वीक में ट्वेंटियथ के बाद ही होगा, 20 मार्च के बाद शेड्यूल्ड होगा, या फिर फेब सॉरी फ्रेंड अप्रैल के फिफ्टींथ अप्रैल फर्स्ट या सेकेंड वीक, ये आप टाइम रख ले तीन वीक का, इसमें कभी भी आपका एग्जाम्स हो सकती है, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप अपनी तैयारी को इसी तरह से जारी रखें, आप अकॉर्डिंगली प्लान कर सकते हैं, आप जो अपने टाइम डिवोट कर रहे हैं अलग अलग प्री एंड मेंस के लिए। यहाँ अगर आपको समय मिला है फ्रेंड्स तो इसका आप अच्छा यूटिलाइजेशन भी कर सकते हैं। आप देख सकते हो कि आपको किस में ज़्यादा टाइम देने की ज़रूरत है, जैसे रिवीजन वगैरह उसको तो आप कंटिन्यू रख ही सकते हैं, प्रैक्टिस सेट्स वगैरह आप लगा सकते हैं, तो this will add you at the examination और वहाँ पे आप काफ़ी अच्छा परफॉर्म कर पाओगे, ठीक है फ्रेंड्स। तो दोस्तों जहाँ तक ऑफिशियल नोटिफिकेशन का सवाल है तो ये जो 67वीं bpsc जो प्रारंभिक परीक्षा थी पहले ट्वेल्थ दिसंबर को शेड्यूल थी, और आप देख सकते हो ये जो नोटिफिकेशन आपको मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ, आयोजन twenty third of Jan twenty twenty two, तेईस जनवरी को शेड्यूल्ड हुई थी। इसके बाद कोई ऑफिशियल नोटिफिकेशन तो दो नहीं आई है, ठीक है फ्रेंड। एक तो ये आई थी कि उक्त टाइम पे एग्जामिनेशन नहीं हो पाएगी, अब नहीं हो पाएगी तो कब होगी, तो जैसा कि आपको मैंने अभी बताया ये मार्च लास्ट वीक या फिर अप्रैल में शेड्यूल है और उस समय पर 99% चांसेस है हो जाएगी। अब bpsc इसको और ज़्यादा फर्दर डिले नहीं कर पाएगी, because जो इनका कैलेंडर ऑफिशियल कैलेंडर वो तो ऑलरेडी ही इनका काफ़ी डिले डिले चल रहा है, ऑलरेडी उसमें काफ़ी लेट हो चुकी है। तो ये वो वजह है जिसकी वजह से एग्जामिनेशन पोस्टपोन्ड हुई है अभी भी। करें फ्रेंड माइंडसेट की, तो आप बिल्कुल आपका माइंडसेट, आपका शेयर हार्ड वर्क, वही चीज़ होती है जो कि आपको एग्जामिनेशन में एक सक्सेसफुल कैंडिडेट या सक्सेसफुल बनाती है। और इसके साथ ही पॉजिटिव रहें, ज़्यादा से ज़्यादा प्रैक्टिस सेट लगाएं, because जो आपका रूटीन है फ्रेंड, कई बार हम काफ़ी ज़्यादा एफर्ट लगाते हैं और हम मोटिवेट हो जाते हैं, आठ से दस घंटे बारह घंटे की पढ़ाई करते हैं और कभी दो तीन दिन तक बिल्कुल ये रूटीन बिगड़ जाता है। तो इसको मेंटेन करें, ठीक है फ्रेंड। एटलीस्ट आप जितना टाइम डिवोट करें उस पर रेगुलर रहें, पाँच घंटे छः घंटे भी काफ़ी है, but you have to be regular. So this is all in this video friend. अगर और भी कुछ अपडेट्स आएंगे तो आपको बताया जाएगा। अभी तक तो यही है कि एग्जामिनेशन मार्च लास्ट या अप्रैल फर्स्ट वीक में शेड्यूल्ड होगा। बाकी न्यूज़ के लिए आप हमारे साथ बने रहें, बाकी अपडेट्स के लिए best of luck, bye bye, take care friends, bye.